Gyan Manthan में आप सभी का स्वागत करते हैं। मैं हूं सुबोध और दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम आपको भगवान नर और नारायण की दुर्लभ कथा बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बिना कोई देरी किए हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देते हैं जानकारी कि भगवान श्री हरि विष्णु ने नर और नारायण का अवतार क्यों और कब लिया था। दोस्तों बहुत समय पहले एक असुर था दम्भोद्भव। उसने सूर्यदेव की बड़ी कठोर तपस्या की। सूर्यदेव जब प्रसन्न होकर उसके सामने प्रकट हुए और उसे वरदान मांगने को कहा, तब उसने अमरत्व का वरदान सूर्यदेव से मांगा। सूर्यदेव ने कहा यह संभव नहीं है। तब उसने मांगा कि उसे एक हजार दिव्य कवचों की सुरक्षा मिले, इनमें से एक भी कवच सिर्फ वही तोड़ सके जिसने एक हजार वर्ष तपस्या की हो, और जैसे ही कोई एक भी कवच को तोड़े वह तुरंत मृत्यु को प्राप्त हो जाए। सूर्यदेव बड़ी चिंतित हुए। वे इतना तो समझ ही पा रहे थे कि यह असुर इस वरदान का दुरुपयोग करेगा, किंतु उसकी तपस्या के आगे वे मजबूर थे। उन्होंने उसे यह वरदान दे दिया। इन कवचों से सुरक्षित होकर बाद में वही हुआ जिसका सूर्यदेव को डर था। दम्भोद्भव अपने सहस्त्र कवचों की शक्ति से अपने आप को अमर मानकर मनचाहे अत्याचार करने लगा। वह sahasrakavacha नाम से जाना जाने लगा। उधर सती जी के पिता दक्ष प्रजापति अपनी पुत्री मूर्ति का विवाह ब्रह्मा जी के मानस पुत्र धर्म से किया। मूर्ति ने सहस्त्र कवच के बारे में सुना हुआ था और उन्होंने ही भगवान श्री विष्णु से प्रार्थना की कि इसे खत्म करने के लिए वे पृथ्वी पर अवतरित हों। भगवान श्री विष्णु ने उन्हें आश्वासन दिया कि वो ऐसा ही करेंगे। समय कर्म बीता और एक दिन मूर्ति ने दो जुड़वा बच्चों को जन्म दिया, जिनके नाम हुए नर और नारायण। दोनों दो शरीर में होते हुए भी एक थे, दो शरीरों में एक आत्मा। भगवान श्री विष्णु ने एक साथ दो शरीरों में अर्थात नर और नारायण के रूप में पृथ्वी पर अवतरण किया था। दोनों भाई बड़े हुए। एक बार दम्भोद्भव ने एक पहाड़ी पर चढ़ाई कर दिया। तब उसने एक तेजस्वी मनुष्य को अपनी ओर आते देखा और भय का अनुभव उसने किया। उस व्यक्ति ने कहा कि मैं नर हूँ और तुमसे युद्ध करने आया हूँ। भय होते हुए भी दम्भोद्भव ने हंसकर कहा, तुम मेरे बारे में जानते ही क्या हो? मेरा कवच सिर्फ वही तोड़ सकता है जिसने हजार वर्षों का तप किया हो। नर ने हंसकर कहा, मैं और मेरा भाई नारायण एक ही हैं। वह मेरे बदले तप कर रहे हैं और मैं उनके बदले युद्ध कर रहा हूँ। युद्ध शुरू हुआ और सहस्त्र कवच को आश्चर्य होता रहा कि सच में ही नारायण के तप से नर की शक्ति बढ़ती चली जा रही थी। जैसे ही हजार वर्ष का समय पूर्ण हुआ, नर ने सहस्त्र कवच का एक कवच तोड़ दिया, लेकिन सूर्यदेव के वरदान के अनुसार जैसे ही कवच टूटा, नर मृत होकर जमीन पर गिर पड़े।
sahasrakavacha ने सोचा कि चलो एक ही कवच टूटा, किंतु यह नर तो मर गया। तभी उसने देखा कि नर उसकी ओर दौड़े आ रहा है और वह चकित हो गया। अभी ही तो उसके सामने नर की मृत्यु हुई थी और अभी ही यह जीवित हो मेरी ओर कैसे दौड़ा रहा है। लेकिन फिर उसने देखा कि नर तो मृत पड़े हुए थे, यह तो हूबहू नर जैसे प्रतीत होते उनके भाई नारायण थे, जो दम्भोद्भव की तरफ नहीं बल्कि अपने भाई नर की तरफ दौड़ रहे थे। दम्भोद्भव ने अट्टहास करते हुए नारायण से कहा कि तुम्हें अपने भाई को समझाना चाहिए था, इसने अपने प्राण व्यर्थ ही गवा दिए। नारायण शांति पूर्वक मुस्कुराए। उन्होंने नर के पास बैठकर कोई मंत्र पढ़ा और चमत्कारिक रूप से नर उठ बैठे। तब दम्भोद्भव की समझ में आया कि हजार वर्ष तक भगवान शिव शंकर की तपस्या करने से नारायण को महामृत्युंजय मंत्र की सिद्धि हुई है, जिससे वे अपने भाई को पुनर्जीवित कर सकते हैं। अब इस बार नारायण ने दम्भोद्भव को ललकारा और नर तपस्या में बैठे। हजार साल के युद्ध की तपस्या के बाद फिर एक कवच टूटा और नारायण की मृत्यु हो गई। फिर नर ने आकर नारायण को पुनर्जीवित कर दिया और यह चक्र फिर चलता रहा। इस तरह नौ सौ निन्यानवे बार युद्ध हुआ। एक भाई युद्ध करता, दूसरा तपस्या। हर बार पहले की मृत्यु पर दूसरा उसे पुनर्जीवित कर देता। जब नौ सौ निन्यानवे कवच टूट गए तो sahasrakavacha समझ गया कि अब मेरी मृत्यु हो जाएगी। तब वह युद्ध त्याग कर सूर्यलोक भागकर सूर्यदेव के शरणागत हुआ और नर और नारायण sahasrakavacha का पीछा करते हुए सूर्यलोक पहुंच गए और सूर्यदेव से उसे सौंपने को कहा, किंतु अपने भक्त को सौंपने पर सूर्यदेव राजी न हुए। तब नारायण ने अपने कमंडल से जल लेकर सूर्यदेव को श्राप दे दिया कि आप असुर को उसके कर्म फल से बचाने का प्रयास कर रहे हैं, जिसके लिए आप भी इसके पापों के भागीदार हुए और आप भी इसके साथ जन्म लेंगे इसका कर्म फल भोगने के लिए। इसके साथ ही त्रेता युग समाप्त हुआ और द्वापर का प्रारंभ हुआ। कुछ समय के बाद कुंती जी ने अपने वरदान को जांचते हुए सूर्यदेव का आवाहन किया और महारथी कर्ण का जन्म हुआ। लेकिन बहुत से लोगों को यह आमतौर पर ज्ञात नहीं है कि कर्ण सिर्फ सूर्य पुत्र ही नहीं थे, बल्कि उनके भीतर सूर्य और दम्भोद्भव दोनों ही थे। जैसे नर और नारायण में दो शरीरों में एक ही आत्मा थी, उसी तरह कर्ण के एक शरीर में दो आत्माओं का वास था, सूर्य और sahasrakavacha. दूसरी ओर नर और नारायण इस बार अर्जुन और कृष्ण के रूप में अवतरित हुए। कर्ण के भीतर जो सूर्य का अंश था वही उन्हें तेजस्वी वीर बनाता था, जबकि महारथी कर्ण के भीतर दम्भोद्भव दैत्य के होने से उनके कर्म फल उन्हें अनेकानेक अन्याय और अपमान मिलते हैं और उन्हें द्रौपदी का अपमान और ऐसे ही अपकर्म करने को प्रेरित करता है। यदि अर्जुन कर्ण का कवच तोड़ देते तो तुरंत ही उनकी मृत्यु हो जाती, इसलिए इंद्र ने उससे पहले ही महारथी कर्ण का कवच उनसे मांग कर ले गए थे। तो दोस्तों यह थी कथा नर और नारायण की। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल gyan manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो फिर जुड़े रहिए आप हमारे इस चैनल के साथ और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।